जय हिंद। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं quadrilateral, जिसको हम लोग जानते हैं हिंदी में इसे चतुर्भुज कहते हैं। देखिए quadrilateral जो है एक बहुत ही आसान और इजी चैप्टर है, जो कि बहुत से बच्चे इससे दूर भागते हैं। तो मेरा मानना है कि इसे इतना आसान तरीके से मैं बताऊं कि आपको ये न लगे कि बहुत ही भारी है। और देखिए, जैसा कि आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ के बच्चों कोई भी स्टडी कर रहे हैं किसी भी क्लास में, तो बच्चा पढ़ सकता है। तो चलिए, ये नॉलेज के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी ज़रूरी भी है। तो देखते हैं कि quadrilateral जो होता है वो क्या होता है और ये चतुर्भुज है, आप लोग क्या आप इसके बारे में पूरे डिटेल में जानते हैं कि नहीं जानते हैं। अगर जानते भी होंगे तो और भी जानने की कोशिश कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। quadrilateral जो होता है एक पॉलीगन होता है दोस्तों। quadrilateral क्या होता है? एक पॉलीगन होता है। पॉलीगन, ध्यान से देखिएगा कि पॉलीगन क्या होता है, इसको हम आप लोगों को समझा रहे हैं। इसको देखिए कि पॉलीगन का मतलब होता है बहुभुज। पॉलीगन का मतलब क्या होता है? बहुभुज। बहुभुज, बहुभुज को उसे कहते हैं, पॉलीगन उसे कहते हैं जिसमें थ्री साइड हो या थ्री से ज़्यादा साइड हो, उसको क्या कहते हैं? पॉलीगन कहते हैं, यानी बहुपद, यानी बहुभुज कहते हैं। तो ध्यान देखिएगा दोस्तों, अगर आपसे कोई पूछे quadrilateral क्या है, quadrilateral क्या है, तो आप कहेंगे कि एक quadrilateral is a polygon with four side and four angles, यानी four sides and four angle. तो quadrilateral क्या हो गया? एक तरह से एक पॉलीगन हो गया जिसमें फोर साइड है और फोर एंगल है। तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों, पॉलीगन का मतलब बहुभुज, बहुभुज का मतलब होता है थ्री साइड हो, यानी साइड की संख्या क्या हो, थ्री हो या थ्री मोर देन हो, यानी तीन से ज्यादा हो या तीन हो तो उसे बहुभुज कहेंगे। ठीक है, तो ट्रायंगल भी क्या हुआ, एक बहुभुज हो गया, यानी पॉलीगन, पॉलीगन हो गया, यानी स्क्वायर क्या हो गया, पॉलीगन हो गया। तो यानी कहने का मतलब याद रखिएगा कि ये quadrilateral, अब ध्यान से देखिएगा, अगर हम quadrilateral का बात करें तो ये quadrilateral का अगर हम बात करें ए बी सी डी, तो ए बी सी डी जो quadrilateral है दोस्तों, इसमें ध्यान से देखिएगा ए बी एक साइड है, एक बी सी साइड है, एक डी सी साइड है और एक ए डी साइड है, यानी कितना साइड है तो चार, A B, B C, C D और डी ए, यानी कि ये चार साइड हैं। ये चार साइड यानी तीन या तीन से ज्यादा होगा तो ये क्या होगा, पॉलीगन हो जाएगा साइड। तो quadrilateral क्या है, एक पॉलीगन है। अगर quadrilateral का डिफिनीशन बोला जाए तो ये quadrilateral is a Polygon with four angles and four side. अब ध्यान से देखिएगा और इसमें क्या क्या होते हैं कि इसमें तीनों एंगल, चारों एंगल जो होता है इसका सम कितना होता है, इसमें और क्या क्या होते हैं, इसको पूरे बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले बात की चतुर्भुज क्या है हम लोग का क्लियर हो गया। चतुर्भुज एक बहुभुज है जिसमें चार साइड और चार एंगल होते हैं, उसे क्या कहते हैं, चतुर्भुज कहते हैं। अगर इंग्लिश में आप लिखना चाहेंगे तो ये quadrilateral is a polygon with four angles and four side, तो क्या हो जाएगा, यानी फोर कॉर्नर भी होता है इसमें, इसको कॉर्नर बोलते हैं। देखिए ये दो साइड आकर जहाँ पे मिलता है उसको क्या बोलते हैं, कॉर्नर बोलते हैं। तो कॉर्नर भी इसको आप हिंदी में इसे कोना बोलते हैं, ठीक है। तो देखिएगा इसमें कितना साइड हुआ, A B B C C D D A, यानी A B B C C D और डी ए, कितना साइड हुआ, चार साइड हुआ। अब देखिए अगर हम ट्रायंगल का बात करते हैं तो ट्रायंगल में कितना साइड होता है बाबू, तीन साइड होता है। ये भी एक पॉलीगन है। पॉलीगन का मतलब कि तीन साइड हो या तीन से ज्यादा हो तो क्या कहेगा, पॉलीगन कहेगा। अब चलिए हम बात करेंगे, क्योंकि हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, quadrilateral पढ़ रहे हैं। देखिए ये चार साइड हो गया। अब इसमें दो डायगोनल होते हैं, यानी टू डायगोनल, टू डायगोनल, डायगोनल, इसमें टू डायगोनल होते हैं, डी ए आई होता है डायगोनल, दो डायगोनल होते हैं। देखिए डायगोनल क्या होता है, इसको ध्यान से देखिएगा। एक ए सी डायगोनल हो गया और एक बी डी डायगोनल हो गया, यानी quadrilateral में कितने डायगोनल होते हैं, तो quadrilateral में दो डायगोनल होते हैं। अब ध्यान से देखिएगा इसमें साइड कितने होते हैं, तो चार होते हैं, डायगोनल कितने होते हैं, तो दो होते हैं। अब देखिए इसमें और क्या होते हैं, इसमें डायगोनल हो गया, साइड हो गया, एंगल भी चार होता है। देखिए angle A, angle B, angle C और एंगल डी, यानी एंगल भी कितना होता है, चार होता है। अब देखिए एंगल ए ये हो गया, एंगल बी ये हो गया, एंगल सी हो गया, एंगल डी हो गया, यानी चार एंगल हो गया। अब ध्यान से देखिएगा एंगल भी चार हो गया इसका, साइड भी चार हो गया, डायगोनल कितना हो गया, टू हो गया। तो अब ध्यान से देखिएगा इसमें अब हम क्या बताने वाले हैं कि ये चारों एंगल का जो सम है वो 360 डिग्री होता है, यानी 360 डिग्री होता है। यानी आपको कहा जाए कोई भी quadrilateral हो तो उसका जो सम होता है इंटीरियर एंगल का, ये सम जो होता है A B C plus D, चारों एंगल का जो सम होता है वो 360 डिग्री होता है। अभी कैसे होता है आइए हम बताते हैं। इसके लिए एक फार्मूला है, वो फार्मूला क्या है, ये फार्मूला है कि n minus two into one eighty degree. ध्यान से देखिए, ये इसके लिए एक फार्मूला है। तो देखिए ये फार्मूला कैसे काम करेगा। अगर इस पे आपको एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मान लीजिए ये quadrilateral दिया यानी फोर साइड है। अगर मान लीजिए कि आपको यहाँ पे फोर साइड के जगह पे क्वाड्री का मतलब होता है फोर, और लेटरल का मतलब हो गया quadrilateral यानी क्वाड्री यानी फोर। तो ध्यान से देखिएगा इसमें पॉली के जगह पे फोर है यानी फोर गॉन माने फोर साइड है, फोर एंगल है, तो ये quadrilateral हो गया। अगर इसके जगह पे मान लीजिए कि पांच साइड आ जाता है तो एंगल कितना होगा। अगर मान लीजिए कि चार साइड है तो चारों एंगल का सम 360 डिग्री है। अगर पांच आ जाएगा तो कितना होगा, छः आ जाएगा तो कितना होगा, सात आ जाएगा तो कितना होगा, इस सबको हम आपको बताने वाले हैं। तो देखिए ये आपके लिए एक फॉर्मूला हो गया। अब मान लीजिए इसमें इन क्या है समझिए इसको। एन जो है वो साइड है, एन क्या है वो साइड है, एन यानी एन मतलब साइड। अब बताइए ये quadrilateral में साइड कितना होता है, चार होता है यानी फोर होता है। तो यहाँ पे फोर रखेंगे तो देखिए फोर माइनस टू होगा और इंटू में एक सौ अस्सी डिग्री है। अब ध्यान से देखिएगा फोर में से टू जाएगा तो टू, टू बचेगा। देखिए फोर में से टू जाएगा तो टू बचेगा और ये एक सौ अस्सी यानी कि एक सौ अस्सी में दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ साठ डिग्री ये एंगल आ गया। कब, जब साइड कितना था चार यानी फोर था तब। अगर एग्जाम में पूछ दिया पेंटागन यानी जिसमें पांच साइड हो, देखिए एक दो तीन चार पाँच, अगर मान लीजिए पांच साइड हो तो इसका नाम तो पेंटागन हो जाएगा। मान लीजिए पेंटा, पेंटागन। अब बताइए पेंटागन तो हो जाएगा, लेकिन अब इसमें एंगल कितना होगा, कितने डिग्री का इसका एंगल का सम होगा, उसको निकालने के लिए इस फार्मूला का यूज करेंगे। वो कैसे, देखिए नंबर ऑफ साइड बस लिखेंगे, नंबर ऑफ साइड, तो number of side N S माने नंबर ऑफ साइड कितना होगा, तब पाँच होगा। अब इस फार्मूला में एन के जगह यहाँ पर पाँच रखेंगे तो देखिए पाँच रखेंगे तो फार्मूला लिख देते हैं एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री। तो अब देखिए बाबू यहाँ पे पाँच रखेंगे तो पाँच माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। अब बताइए इसमें पाँच में से दो जाएगा तो तीन बचेगा और तीन इंटू वन एटी डिग्री हो जाएगा, हो जाएगा ना। देखिए फाइव में से टू जाएगा तो थ्री बचेगा। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी फोर हो जाएगा और एक जीरो इतना डिग्री आंसर हो गया। तो अब बताइए मेरे से ध्यान से देखिएगा, अगर पांच साइड था यानी पेंटागन था तो उसका एंगल का सम कितना आ गया, 540 डिग्री आ गया। अब आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, कोई भी एक quadrilateral दे देगा, मान लीजिए quadrilateral सॉरी कोई भी एक पॉलीगॉन दे देगा, मान लीजिए कि आपको कितनों साइड हो उसे आपको काउंट करके नहीं बताएगा कितना है। अगर मान लीजिए कि ऐसे आपको एक शेप दे दे, दो तीन चार पाँच छः, मान लीजिए छः साइड दे दे, ठीक है, थोड़ा सा इसको लगे कि साइड है ऐसे कर देते, one two three four five, one two और टू फोर फाइव सिक्स। अगर मान लीजिए सिक्स साइड दे दे आ कहे कि बताइए इसका इंटीरियर एंगल का जो सम होगा वो कितना डिग्री का होगा, तो कुछ नहीं करना है, फार्मूला एन इजकल टू क्या लिख देंगे, फाइव सिक्स है तो सिक्स लिख देंगे। अब फार्मूला क्या होता है, तो एन माइनस टू होता है और इंटू एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो एन के जगह पे क्या रहेगा बाबू, तो छः रहेगा आ माइनस टू आ इंटू में क्या रहेगा एक सौ अस्सी डिग्री। तो ये देखिए अब छः में से दो जाएगा तो चार हो जाएगा आ एक सौ अस्सी, अब मल्टीप्लाई कर देंगे अठारह चौका बहत्तर, सात सौ बीस डिग्री आंसर हो गया। तो ये एंगल निकालने के बहुत ही आसान तरीका है, आप निकाल सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि पॉलीगन जो होता है यानी quadrilateral जो होता है, पॉलीगन तो समझ में आ गया क्या होता है, जिसमें तीन से ज्यादा साइड है सब पॉलीगन होगा। quadrilateral बोला जाए तो पॉलीगन है। अगर आपसे कहा जाए स्क्वायर बताइए, पॉलीगन है। पैरेललोग्राम बताइए, पॉलीगन है। मतलब कोई भी आपको तीन या तीन से ज्यादा साइड वाला अगर क्लोज फिगर आपको दे दिया जाए तो आप क्या कह सकते हैं कि पॉलीगन है। और quadrilateral का मतलब जिसमें चार साइड हो, चार एंगल हो, उसी को quadrilateral आप कहेंगे। तो हम अब पढ़ने जा रहे हैं, बताने जा रहे हैं कि types of quadrilateral यानी quadrilateral के कौन कौन से टाइप होते हैं और कौन कौन होते हैं उसको हम लोग अब देखेंगे। quadrilateral का सबसे पहला जो टाइप आता है वो आता है पैरेललोग्राम। देखिए पैरेललोग्राम काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसे समझना भी, इससे क्वेश्चन भी पूछा जाता है और इससे क्वेश्चन जब आता है तो बच्चे सब दूर भागने लगते हैं, तो इसलिए दूर भागने की जरूरत नहीं है, इसको समझने की जरूरत है। तो सबसे पहला इसका जो टाइप आएगा quadrilateral का, तो वो क्या आएगा, तो पैरेललोग्राम। तो चलिए देखते हैं कि पैरेललोग्राम क्या होता है। टाइप वन, यहाँ पर लिख देंगे टाइप ऑफ यानी types of पैरेललोग्राम। देखिए पैरेललोग्राम, देखिए पैरेललोग्राम को शॉर्टकट में दो पाई दे दीजिए, जीएम लिख दीजिए, पैरेललोग्राम हो जाएगा। अब देखिएगा पैरेललोग्राम को आ, सबसे पहला एक नंबर में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं type of sorry type of quadrilateral यहाँ पे लिखेंगे, क्योंकि पैरेललोग्राम तो उसका टाइप है ना, तो type of quadrilateral, ठीक है, क्यू से quadrilateral आप लोग या इस तरह बना देते हैं, ये quadrilateral हो गया। ओके, अब देखिए सबसे पहला इसका टाइप जो आता है वो क्या आता है, पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम ध्यान से देखिएगा। अब पैरेललोग्राम को समांतर चतुर्भुज बोलते हैं, क्या बोलते हैं, समांतर, समांतर चतुर्भुज।
इसको हिंदी में समांतर चतुर्भुज बोलते हैं, समानांतर, समना, इसको समांतर या समानांतर चतुर्भुज बोलते हैं, ठीक है। इंग्लिश में याद रखिएगा समानांतर चतुर्भुज ऐसे बोला जाता है, ठीक है। तो पैरेललोग्राम जो होता है वो क्या होता है, इसका प्रॉपर्टी क्या है, इसको जानते हैं, ठीक है। अब पहले जानेंगे कि पैरेललोग्राम क्या है। तब वो पैरेललोग्राम जो है ये क्या है, एक तो पॉलीगन है सबसे पहला बात, और ये quadrilateral है। quadrilateral का एक टाइप है, quadrilateral है लेकिन उसका एक टाइप है। अब क्यों टाइप है, क्यों हो गया, अब इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिए। मान लीजिए कि कोई quadrilateral है पहले से, ठीक है, ये कब पैरेललोग्राम हो जाएगा, ये क्या इसमें प्रॉपर्टी, क्या इसमें कुछ बदलाव हो जाएगा कि पैरेललोग्राम होगा, उसके लिए हम कुछ रीजन जानते हैं। यानी आपसे साफ-साफ हम कहना चाहते हैं, समझाना चाहते हैं कि ये पैरेललोग्राम है एक तरह के quadrilateral है। इस quadrilateral में क्या ऐसी चीजें इक्वल होगा, पैरेलल होगा कि इसका नाम quadrilateral से पैरेललोग्राम हो जाएगा। तो इसके लिए देखिएगा, मान लीजिए हम आपको डिटेल में समझाते हैं। जैसे कि एक मान लीजिए कि यहाँ पर हम पैरेललोग्राम बना दिए ए बी सी डी। देखिए पैरेललोग्राम होता क्या है, अगर मान लीजिए कोई quadrilateral है और इसका अपोजिट साइड इक्वल और पैरेलल हो गया, जैसे कि अपोजिट साइड इक्वल और पैरेलल, इसे हम प्रूफ भी करेंगे, आपको बता भी रहे हैं, टोटली ए टू जेड सब बताएंगे। देखिए अगर मान लीजिए स्टेप वन ये quadrilateral था, ऐसे पैरेललोग्राम होने में क्या क्या स्टेप फ्लो करेंगे कि ये पैरेललोग्राम हो जाएगा, इसको समझिए। स्टेप वन ये क्या था, quadrilateral. अगर कोई quadrilateral में इसका opposite side equal and parallel, यानी कि देखिए ए बी एक पैरेलल हो जाए अगर डी सी का, और बी सी पैरेलल हो जाए ए डी का, यानी बी सी किसका पैरेलल हो जाए ए डी का। ध्यान से देखिएगा, अगर both pair of opposite side, अब देखिएगा अपोजिट साइड किसे कहा जाता है, थोड़ा आप समझिए। देखिए ए बी का अपोजिट साइड डी सी है और बी सी का अपोजिट साइड ए बी है, तो कोई quadrilateral पैरेललोग्राम तब होगा जब इसका both pair of opposite side, अब ध्यान से देखिएगा both pair of opposite side का मतलब क्या होता है, मतलब ये साइड इस साइड का पैरेलल हो जाए तो इसको बोलते हैं one pair of opposite side. और हिंदी में बोलते हैं किसी चतुर्भुज समा, चतुर्भुज का एक पेयर, एक जोड़ा, उसका अगर अपोजिट साइड क्या हो जाए, ये पैरेलल हो जाए और ये इसके पैरेलल हो जाए, तो ये क्या कह सकते हैं आप, ए बी सी डी ये पैरेललोग्राम। और इक्वल भी हो जाए, जैसे कि ए बी इक्वल हो जाए किसके, डी सी के। पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड इक्वल भी होता है, सॉरी यहाँ पे इक्वल लिखेंगे, ए बी इक्वल हो जाए किसके, डी सी के, और बी सी इक्वल हो जाए किसके, तो ए डी के। ध्यान से देखिएगा, इसका अपोजिट साइड पैरेलल भी होता है और इक्वल भी होता है, ठीक है। तो आप क्या कह सकते हैं, मान लीजिए पहले था quadrilateral, अगर इस quadrilateral का अपोजिट साइड, ये साइड इसका अपोजिट साइड होता है, पैरेलल हो जाए, और ये साइड इसका पैरेलल हो जाए और इक्वल हो जाए, तो आप क्या कह सकते हैं कि A B C D is a parallelogram हो सकता है। चलिए सेकेंड रूल इसका जानते हैं। सेकेंड रूल क्या आपको याद करना पड़ेगा। सेकेंड ये बात है कि इसका अपोजिट एंगल इक्वल होता है। देखिए हम अभी बता रहे हैं, इसको प्रूफ भी करेंगे कि क्यों होता है। अगर मान लीजिए कि कहने से सिर्फ थोड़ी होगा, इसे प्रूफ भी करेंगे क्यों होता है। तो पहले तो जान लीजिए क्या क्या होता है। तो पहले हमने बताया कि इसका अपोजिट साइड क्या होता है, पैरेलल और इक्वल होता है। अब चलिए अब हम सेकेंड बात बताने जा रहे हैं कि इसका अपोजिट एंगल भी इक्वल होता है, यानी ए एंगल इक्वल होगा एंगल सी का, और एंगल बी इक्वल होगा एंगल डी का। इसको बोलते हैं अपोजिट एंगल। देखिए ए के सामने के एंगल को अपोजिट एंगल बोलते हैं, अब बी के सामने के एंगल को अपोजिट एंगल बोलते हैं, यानी ये एंगल इस एंगल का अपोजिट एंगल है। देखिए आमने सामने है दोनों एंगल, तो अपोजिट एंगल, ये एंगल इस एंगल के क्या है, अपोजिट एंगल है। तो ये भी है कि अपोजिट एंगल इक्वल होना चाहिए। कब, जब पैरेललोग्राम होगा तो इसका अपोजिट एंगल क्या होगा, इक्वल होगा। तीन नंबर देखते हैं। तीन नंबर है कि इसका एडजेसेंट जो एंगल है इसका सम 180 डिग्री होता है, जैसे कि ए प्लस बी, ध्यान से देखिएगा। अब कहिएगा एडजेसेंट एंगल क्या होता है, तो देखिए बताते हैं आपको। एक लाइन पर, तो माने एक लाइन पर जो दो एंगल होगा उसका सम 180 डिग्री होना चाहिए। जैसे कि ध्यान से देखिए, अब मान लीजिए ये लाइन ए बी है, इसी का बात करते हैं, ए बी लाइन है, ए बी है ना लाइन, ए बी एक रेखा है यानी लाइन है। इस लाइन पे यानी साइड, इसको क्या बोलेंगे, साइड, यानी ए बी साइड पर ए भी एंगल है और बी भी एंगल है, तो इसलिए दोनों का सम 180। अब देखिए ये ए डी जो साइड है इस पर ए भी है और डी भी है, तो ए और डी का सम कितना होना चाहिए बाबू, ए और डी का सम 180 होना चाहिए, ठीक है। ये भी प्रूफ करेंगे कि क्यों होता है। अब चलिए तो चार नंबर बात है इसका, इसका जो डायगोनल होता है ना, देखिए अब डायगोनल किसको बोलते हैं, अगर अपोजिट एंगलवा को मिला दिया जाए, अपोजिट एंगल का मतलब आमने सामने के एंगल को मिला दिया जाए तो डायगोनल बोलते हैं। इसको हिंदी में बाबू विकर्ण बोलते हैं। क्या बोलते हैं, विकर्ण। यानी एसी एक विकर्ण हो गया, एक बीडी विकर्ण हो गया, माने इसको विकर्ण बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में इसको डायगोनल बोलते हैं। तो इसका डायगोनल जो होता है बाइसेक्ट करता है ईच अदर। अब देखिए बाइसेक्ट का मतलब होता है कि काटना, मतलब कि इसका जो डायगोनल है एसी और बीडी एक दूसरे को ओ पॉइंट पर काटते हैं, काटते हैं माने बाइसेक्ट करते हैं ईच अदर, ईच अदर का माने अपने आप। अब देखिएगा इसका बाइसेक्ट का मतलब हुआ कि ओ ए बराबर होता है ओ सी का, ओ ए बराबर हो जाएगा ओ सी का, आ इसका मतलब कि ओ बी बराबर हो जाएगा किसके, ओ डी के। तो ध्यान से देखिएगा, ये इतने प्रॉपर्टी पैरेललोग्राम को आपको याद होना या रहना चाहिए। अब इसे हम एक एक करके प्रूव करेंगे कि क्यों होता है, कैसे होता है। तो आप अगले वीडियो के अगले क्लास का इंतजार कीजिए और हम प्रूफ करके दिखाएंगे कि पैरेललोग्राम का अपोजिट साइड पैरेलल यानी होता है। मान लीजिए किसी quadrilateral, देखिए क्या प्रूफ करेंगे, किसी quadrilateral में, किसी quadrilateral में मान लीजिए कोई quadrilateral है तो इसका अपोजिट साइड पैरेलल होता है और इक्वल होता है तो पैरेललोग्राम हो जाता है। लेकिन हम प्रूव करेंगे कि पैरेललोग्राम में इसका अपोजिट साइड पैरेलल कैसे होता है, पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल इक्वल कैसे होता है, प्रूफ करेंगे। क्योंकि ये तो आप देख रहे हैं ना, हम बता दिए कि ये डी के बराबर होता है, लेकिन प्रूफ भी करेंगे कि कैसे होता है। अब देखिए ये है तीन नंबर में कि इसके एडजेसेंट एंगल का सम 180 होता है, तो सुन लिए देख लिए, लेकिन हम प्रूफ भी करेंगे कि क्यों कैसे हुआ, ये भी प्रूफ करेंगे। अब देखिए ये ओ ए साइड ये बाइसेक्ट जब करेगा, काटेगा, तो ओ ए ओ सी के इक्वल होगा, तो क्यों इक्वल होगा इसको भी प्रूव करेंगे। तो अगले वीडियो का आप इंतजार कीजिए, अगले क्लास का। अगले क्लास में इसी से रिलेटेड एक दो तीन चार, चारों ये हम थ्योरम इसे माना जाता है, इस चारों को हमने प्रूफ करेंगे, अब हम प्रूफ करेंगे और आपको आसानी से एकदम आसान तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले क्लास में।